हेलो स्टूडेंस कैसे हो आप लोग आज मैं पढ़ने वाले हैं चैप्टर नमबर सेवन जिसका नाम है अवेजिट टू कैम्ब्रिज चैप्टर को सुरू करने से पहले मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ 1960 में 1960 में मुंबई में एक पार्सी परिवार रहा करता था इसी परिवार में फिर्दोस कांगा के नाम से एक वेक्ति का जन्म हुआ बच्पन से ही फिर्दोस कांगा को Brittle Bonds के नाम से एक बिमारी थी इस बिमारी में हड्डियां कमजोर हो जाती हैं और आसानी से तूट सकती हैं इसे लिए फिर्दोस कांगा को Wheelchair पर चलना पड़ता है आज भी फिर्दोस कांगा जिवित हैं एक जाने माने लेखक हैं नाम Sixth Happiness था इनकी दूसरी किताब जिसका नाम Heaven on Wheels है में इन्हों ने अपने ब्रिटेन दोरे के बारे में लिखा है जब फिर्दोस कांगा ब्रिटेन गए थे तब वे Cambridge University घूमने गए थे उनके गाइड ने उनको स्टीफन होकिंग के बारे में बताया इस्टीफन होकिंग का जनम इंगलेंड के उक्सफोर्ट सहर में 8 जनवरी 1942 को हुआ था वे इंगलेंड के जाने माने विज्ञानिक और लेखक थे 14 मार्च 2018 को उनकी मृत्यू हुई थी स्टीफन होकिंग 20 वर्ष तक स्वस्थ थे जब वे अपने कॉलेज के फाइनल एर की पढ़ाई कर रहे थे और क्रिस्मस की छुट्टियों में घर आये थे तब उनको पहली बार एहसास हुआ कि उनका सरीर है वो धीरे-धीरे पैरलाइज हो रहा है डोक्टर को दिखाया गया और धीरे-धीरे सरीर पैरलाइज हो गया और उनको भी वील चेर पर चलना पड़ा जब फिर्दोस कांगा केंपरीच यूनिस्टी घूम रहे थे तब उनको पता चला कि स्टिफन होकिंग भी इसी सहर में रहते हैं फिर्दोस कांगा ने उनके घर फोन किया स्टिफन होकिंग के असिस्टेंट ने फोन उठाया फिर्दोस कांगा ने कहा कि मैं भारत से वेल चेर पर आया हूँ मुझे Stephen Hawking से मिलना है उनकी assistant ने कहा कि आप कल दो पहर साड़े तीन बजे से चार बीजित तक उनसे मिल सकते हो दूसरे दिन पिर्दोस कांगा दो पहर साड़े तीन बजे Stephen Hawking के घर पहुँचे आधा घंटा जल्दी ही बीट गया ज़्यादा बात नहीं हुई क्योंकि स्टिफन पूरी तरह से पैरलाज थे बोल नहीं सकते थे उनकी वीलचेर पर लगी स्क्रीन से वो बात करते थे जिसमें काफी समय लगता था जब फिर्दोस जाने लगे तो स्टिफन ने उनको रोका दोनों ने बैठ कर चाय पी फिर स्टिफन ने अपने घर का गार्डन फिर्दोस को दिखाया एक घंटा बीट गया जब फिर्दोस कांगा वहां से वापिस चल दिये वापिस जाते समय फिर्दोस ना ही तो गले मिल सकते थे ना ही हाथ मिला सकते थे ना ही रो सकते थे कुछ दूर चलने के बाद में उन्होंने पीछे मुड के देखा उन्होंने देखा कि उनको ऐसा लग रहा है कि मन ही मन के अंदर स्टिफन उनको हाथ हिला कर बाई-बाई कर रहे है फिर दोस कांगा की इसी किताब Heaven on Wheels में से ये चेप्टर लिया गया है ये थी इस चेप्टर की समरी अब हम इस चेप्टर को line by line read करेंगे This is the story of a meeting between two extraordinary people This is the story, ये एक कहानी है of a meeting, मिलने की, ये एक मिलने की कहानी है between two extraordinary people दो ऐसाधरन लोगों के मिलने की कहानी है Both of them, दोनों की दोनों disabled, मतलब अपंग, or differently abled as we now say आज कल हम disabled को क्या कहते हैं, differently abled कहते हैं Stephen Hawking is one of the greatest scientists of our time Stephen Hawking हमारे समय के महान विज्ञानिकों में से एक है He suffers from a form of paralysis that confides him to a wheelchair उनको paralysis है, लक्वे की बीमारी है, जिसकी वज़े से वो एक wheelchair तक सीमित रहे गई है Confined का मतलब सीमित रहे जाना And allows him to speak only by punching buttons on a computer और बोलने के लिए वो computer की buttons को दबाते हैं Which speaks for him in a machine-like voice जो computer है, वो एक machine की आवाज में बोलता है Firdos Kanga is a writer and journalist who lives and works in Mumbai Firdos Kanga writer हैं, लेखक हैं, मुंबई में रहते हैं और काम करते हैं Kanga was born with brittle bones, Kanga को बच्पन से ही brittle bones की नाम से बिमारी थी That tended to break easily, जिनकी आसानी से तूटने की परवर्ती होती है When he was a child, जब वो बच्चे थे, छोटे थे, तब ही उनको ये बिमारी लग गई थी Like Hawking, Kanga moves around in a wheelchair जो Stephen Hawking है, उन्हीं की तरह से जो फिर्दूस Kanga है, वो भी wheelchair की उपर घूमते हैं The two great men exchange thoughts on what it means to live life in a wheelchair इस chapter में, दोनों लोग आपस में ये विचार हैं, वो आपस में exchange करते हैं कि एक wheelchair की उपर कैसा जीवन होता है And how the so-called normal people react to the disabled और जो normal people हैं, वो इनके लिए किस तरह से react करते हैं Cambridge was my metaphor for England, Cambridge मेरे लिए England का metaphor था Metaphor का मतलब होता है, समानता दिखाने वाले जो सब्द होते हैं, उनको हम metaphor बोलते हैं जैसे कि, for example, वह है share की तरह से लड़ा, मतलब उसकी समानता हमने share से कर दी, तो एक metaphor हो गया तो फिर दोस कांगा यहां पर कहना चाहते हैं, कि अगर आपने Cambridge घूम लिया, Cambridge University देख ली, तो इसका मतलब आपने पूरा England देख लिया and it was strange और यह अजीव था that when I left it, जब मैं वहां से वापिस आया, Cambridge University से मैं वापिस आया, it had become altogether something else, यह बिलकुल ही अलग हो गई थी because I had met Stephen Hawking there, क्योंकि मैं वहां पर Cambridge में Stephen Hawking से मिला it was on a walking tour through Cambridge that the guide mentioned Stephen Hawking मैं Cambridge के अंदर, Cambridge University के अंदर है, वो tour ले रहा था, तभी हमारे guide ने Stephen Hawking की चर्चा की उनको mention किया poor man, बेचारा आदमी, who is quite disabled now, जो कि अभी disabled हो चुके हैं, अपंग हो चुके हैं quite का मतलब almost लगभग, though he is a worthy successor of two Isaac Newton, जबकि अगर वो अपंग नहीं होते तो वो Isaac Newton के successor होते, मतलब जो कुरसी, जो पद Newton के पास था, वो उनका होता Newton के पास कौन सा पत्था, whose chair he has at the university जो Cambridge है उसके अंदर जो MP की post थी, Member of Parliament, उसकी post पर Newton थे अपने समय पर और इस समय Stephen Hawking हो सकते थे, लेकिन वो अपंग हो चुके हैं, इसलिए वो MP, Member of Parliament कहां से Cambridge से नहीं बन सकते, and I started because I had quite forgotten that this most brilliant and completely paralyzed astrophysicist और फिर मैंने शुरुवात की, उनसे मिलने की, क्योंकि मैं उनको बिल्कुल से भूल गया था कि जो brilliant और एकदम से paralyzed, एकदम से जो लक्वे से के सिकार, जो astrophysicist हैं, विज्यानिक हैं, The author of A Brief History of Time, और यह जो किताब है, A Brief History of Time, इसके लेखक हैं, वन ओफ दे बिग्गेस्ट बेस्ट सेलर्स एवर लिवड हीर, और मैं भूल चुका था कि केंब्रीज के अंदर ही वो रहते हैं, और इनकी यह जो किताब है, यह बेस्ट सेलर रही है, सबसे ज्यादा बिखने वाले किताब रही है, When the walking tour was done, जब घूमने का काम पूरा हो चुका था, I rushed to a phone booth, तब मैं जल्दी से एक phone booth के उपर गया, And almost tearing the cord, so it could reach me outside, और मैंने उस cord को इतना खीच लिया, उस wire को इतना ज़्यादा खीच लिया, कि वो एक बार तो तूठी जाता, ताकि वो मेरे पास बाहर पहुंच सके, क्योंकि फिर दोस कांगा है, वो wheelchair पर है, Phoneed Stephen Hawking's house, जो Stephen Hawking है, उनके घर उन्होंने phone किया, There was his assistant on the line, Line के उपर उनके assistant थे, And I told him I had come in a wheelchair from India, मैंने उनको कहा, कि मैं इंडिया से wheelchair के ओपर आया हूँ, Perhaps Syed, He thought, उस assistant ने सोचा होगा, I had propelled, Propel का मतलब, चलना, Myself all the way, कि मैं खुद wheelchair पर ही चल के आया हूँ, लेकिन actually move, Aeroplane से गए थे, To write about my travels in Britain, ताकि मैं Britain के बारे में अपनी किताब में लिख सकूँ, इसलिए मैं Britain आया हूँ, I had to see Professor Hawking, मुझे Professor Hawking से मिलना है, Even 10 minutes would do, मुझे अगर आपे ज़्यादा समय नहीं है, तो 10 minutes भी चलेंगे, How and are he said, उनके assistant ने कहा कि आदा गंटा, From 3.30 to 4, साड़े तीन बज़े से, 4 बज़े तक आपे मिल सकते हो, ये किस ने कहा, Stephen Hawking के जो assistant है, Suddenly I felt weak all over, और अचानक से मैं अपने आपको कमजोर महसूस करने लगा, All over का मतलब, Completely, पुर्णता है, Growing up disabled, You get fed up with people, Asking you to be brave, जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हो, और आप अगर अपंग होते हो, तो एकदम से आप fed up हो जाते हो, तंग आ जाते हो, As if you have a courage account, जैसे कि आपके पास कोई साहस का खाता हो, on which you are too lazy to draw a check, The only thing that makes you stronger is seeing somebody like you, achieving something huge, ऐसी हालत में एक ही चीज़ आपको मजबूत बनाती है, अपने जैसा ही कोई दूसरा देखना, अपने जैसा ही कोई दूसरा अपंग देखना, जिसने कुछ महानकारिय कर दिया हो, Then you know, तब आप जानते हो, How much is possible, कितना ज्यादा possible है, And you reach out further, Than you ever thought you could, और तब आप वहां तक पहुंच सकते हो, जहां तक आप सोच सकते हो, अब फिर दोस्ट कांगा है, वो स्टेफन होकिंग से बात कर रहे हैं, और वो स्टेफन होकिंग से पूछते हैं, कि क्या आप बहादूर रहे, तो उन्होंने कहा, I haven't been brave, मैं इतना बहादूर नहीं हुआ, Said he is disembodied, Disembodied का मतलब अपने से अलग, Computer Voice, उनकी जो Computer Voice है, उसने कहा, कि I haven't been brave, That afternoon, दो पहर को, उनसे जब मलाकात हुई तब, I have no choice, मेरे पास कोई choice नहीं थी, Surely I wanted to say, Living creatively with the reality of, His disintegrating body was a choice, But I kept quiet, Because I felt guilty every time I spoke to him, Forcing him to respond, इस बात की उपर, फिर्दोस कांगा कहना चाहते थे, कि एक creativity के साथ, जिना भी एक choice हो सकती है क्या, लेकिन फिर्दोस कांगा, सांथ रहे, चुप रहे, क्योंकि जब भी वो कुछ पूछते, Mr. Hawking से, तो वो अपने आप में, guilty feel करते, क्योंकि Stephen Hawking बोल नहीं सकते, उनको जवाब देने के लिए, buttons टाइप करने पड़ते हैं, काफी समय लगता है, काफी मुसिबत उठाने पड़ती है, इसे लिए, उनको वो जवाब देने के लिए, दवाब नहीं डालना चाहते थे, उनकी हाथ में जो छोटा सा स्विच थे, उसके उपर टैप कर रहे थे, अपने कम्पीटर के उपर है, वो वर्ट्स को ढूंट रहे थे, उनकी बोड़ी में थोड़ा सा मुवमेंट बचा था, अपने अंगुलियों को वो थोड़ा सा हिला सकते थे, उनकी जो लंबी-लंबी, जो एकदम से पतली, कमजोर जो अंगुलियों थी, वो उनमें थोड़ा सा मुवमेंट बचा था, एवरी सो ओफन, इस आइज वोड़ा सा मुवमेंट बचा था, एंगुलियों का मतलब उनकी पीड़ा, उनकी पीड़ा को आप उनके सामने बेट कर समझ सकते हो, उनका जो माइन है वो तो काफी चीरफुल है, विद थोड़ा था केम आउट इन फ्रोजन फ्रेज़, उनके जो थोड़ा हैं वो तो बाहर आते हैं, ऐसे लबजों में, ऐसे फ्रेज़ में जो की फ्रोजन हैं, वो जम्य हुए हैं, कम्पीटर की आवाज में, एन सेंटेंस और उनके वाके, स्टिफ एज कोप्स, ऐसे जखड़े हुए हैं, इतनी स्टिफ हैं, जैसे की एक मुर्दा जखड़ा हुआ होता है, क्योंकि वो उनकी आवाज कम्पीटर से आती हैं, ऐ लॉट पीपल सेंग बहुत सारी लोग सोचते हैं, that disabled people are chronically unhappy बहुत सारी लोग सोचते हैं कि जो disabled लोग हैं अपंग लोग हैं वो हमेशा से ही chronically का मतलब हमेशा से ही या फिर जनम से ही unhappy होते हैं, दुखी होते हैं I said, मैंने कहा I know that is not true myself मैं जानता था कि ये सच नहीं है Are you often laughing inside? उन्होंने पूचा, फिर दोस कांगा ने पूचा कि क्या आप अंदर ही अंदर हंसते रहते हो इस बात के उपर जब लोग सोचते हैं कि अपंग लोग हमेशा से ही जनम से ही unhappy होते हैं About 10 minutes later, 10 minutes बाद में he responded, उनका जवाब आया I find it amusing when people patronize me मुझे काफी अजीब लगता है, amusing लगता है जब मुझे लोग patronize करते हैं Patronize का मतलब होता है एक संगरक्षक की तरह से विवार करना ऐसे विवार करना कि तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम को लकवा मार गया है इसलिए तुम किशी लाइक नहीं हो, तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम्हें हर चीज के लिए advice लिने की जरूरत है हर चीज के लिए help की जरूरत है जब लोग इस तरह का विवार करते हैं, तो मुझे काफी amusing लगता है, जीब लगता है And do you find it annoying when someone likes me, comes and disturbs you in your work? क्या आपको काफी परिशानी होती है जब मेरे जैसे लोग आपसे मिलते हैं और आपको काम करने में disturbs करते हैं The answer flashed yes, screen पर answer आया हाँ Then he smiled, his one way smile, फिर वो उन्होंने smile किया And I knew, और मैं जानता था, without being sentimental, बिना भाव क्वे और सिली, बिना बेवकुफ हुए मैं जानता था, I was looking at one of the most beautiful men in the world कि मैं दुनिया के सबसे अच्छे इंसान को देख रहा हूं A first glimpse, glimpse का मतलब जलक पहली जलक में, of him is shocking उनकी पहली जलक चौकाने वाली है जब आप Stephen Hawking को पहली बार देखते हूं तो एकदम से आप चौक जाते हूं Because he is like a still photograph, क्योंकि वो एक स्थिर फोटोग्राफ की तरह है As if, जैसे कि all those pictures of him in magazines, जो भी उनकी pictures magazine के अंदर छपी है And newspapers have turned three dimensions वो सारी photos है, वो 3D में convert हो गई, ऐसा लगता है कि एक photo की तरह है हिलते डूलते नहीं है Then you see the head twisted sideways उनका सिर है, वो एक तरफ बगल में मुड़ा हुआ है Into a slump, slump का मतलब गिरा हुआ एक तरफ तो जुका हुआ है, साथ में गिरा हुआ है The torso, torso का मतलब जो धड है वो सिर के निचे वाला हिसा, धड Shrunk, वो शिकूड गया है Inside the pale blue shirt Ficky blue shirt के अंदर उनका जो धड है, वो शिकूड गया है The wasted legs, और उनके जो खराब जो पैर हैं वो You look at his eyes which can speak उनकी आंखें हैं जो बोल सकती हैं Still, वो काफी सांत हैं And they are saying something huge and urgent वो बहुत ही बड़ी चीजें बोल रही हैं काफी urgent चीजें बोल रही हैं It is hard to tell what लेकिन वो आंखें क्या कह रही हैं ये बताना मुस्किल है But you are shaken आप बिलकुल हिल जाते हो Because you have been something you never thought you could be seen जब आप ऐसी चीज़ को देखते हो जब आपने जैसे आपने कभी सोचा ही नहीं हो तब आप हिल जाते हो Before you आपके सामने Like a lantern Whose walls are worn So thin You glimpse only the light inside आपके सामने एक ऐसी lantern होती है जिसकी जो दिवारी है वो काफी पतली हो चुकी है घिश चुकी है आप सिर्फ एक ज़लक देख पाती हो जो उनकी अंदर एक light है उनके अंदर जो परकास है उसकी एक ज़लक देख पाते हो और वो light है एक आदमी के अंदर की चमक इनर ग्लो और light एक इनसान के अंदर की चमक वो सिर्फ आप देख पाते हो और उनकी जो बोड़ी है वो बिलकुल से इर्रेलेवन्ट है एसंगत है उस शरीर से उस आतमा से जूड़ी हुई नहीं है और ऐसा लगता है कि जो शैड़ोज है जो चाया है उनका एक बोक्ष है So that I, इसलिए मैं No believer in Eternal Soul जो की एविनासी आतमा के अंदर मैं विश्वास नहीं करता No, मैं जानता हूँ That this is what each of us is इसलिए मैं जानता हूँ कि हमारे अंदर क्या है हमारे अंदर बोड़ी कुछ नहीं है हमारे अंदर की जो ग्लो है चमक है जो ग्यान है वो ही सबसे important है everything else is accessory और जो हमारा स्रीर है वो तो एक accessory है वो एक अतरिक्त पार्ट है उसकी कोई जरूरत नहीं है what do you think is the best thing about being disabled? I had asked him earlier मैंने उनसे पहले पुछा था कि जो अपं होने में सबसे अच्छी चीज क्या है I don't think there is anything good about being disabled उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि अपं होने में कोई भी अच्छी चीज है मतलब कोई भी अच्छी चीज नहीं है I think I said मैंने कहा कि मैं सोचता हूँ you do discover how much kindness there is in the world और मैंने कहा कि मैं यह सोचता हूँ कि दुनिया में कितने काइरनेस है कितने अच्छाई है यह हमें पता चलती है जब हम अपंग होते हैं Yes, he said उसने कहा कि हाँ यह तो हमें पता चलता है It was a disadvantage of his voice synthesizer that it could convey no inflection inflection का मतलब लहजे में जो बदलाव होता है उसको हम बोलते हैं no shades shades का मतलब रंग और tone tone का मतलब लहजा उनकी जो आवाज है जो computer की जो आवाज है उसका एक disadvantage है उसके एक हाने है उसमें पता नहीं चलता कि जो इनसान बोल रहा है उसका लहजा क्या है वो उसको किस तरह से बोल रहा है क्योंकि कई बार हमारे बोलने का मतलब अलग होता है और उसके जो लब्ज होते हैं वो अलग होते है और मुझे नहीं पता था कि कितने उत्सा पुरवक वो मेरे से agree करते थे मेरे से सहमत थे Every time I sifted in my chair or turned my wrist to watch the time I wanted to make every one of our 30 minutes count मैं जब भी अपनी chair को move करता या फिर अपने घड़ी को देखता तो मैं चाहता था कि मैं हर एक minute को काम मिलूँ मैं हर एक minute उनसे बात करूँ क्योंकि आधा गंटा बहुत कम समय होता है जब सामने वाला है वो जवाब ही 10-20 minute में देता है I felt a huge relief and exhilaration exhilaration का मतलब उत्सा है उल्लास हर्स खुसी in the possibilities of my body मेरी बोडी में कितने ज़्यादा संभावनाई हैं कितने ज़्यादा मैं काम कर सकता हूँ ये जानकर मुझे काफी खुसी हुई क्योंकि फिर दोस कांगा है उनको paralysis नहीं है उनको brittle bones है और वो काफी तोर पर active है और वो बोल सकते हैं How little it mattered than that I would never walk or even stand ये कितना ज़्यादा माईने रखता है कि मैं बोल ही ना पाहूँ या फिर मैं खड़ा ही नहीं हो पाहूँ ये कितना ज़्यादा माईने रखता है ये ऐसे इनसान को देखने से पता चलता है और मैंने उनको बताया कि वो कितने ज़्यादा एक क्लीशे से बढ़ कर हमारे लिए हम ज़ेशे लोगों के लिए इंस्पिरेशन है उन्होंने कहा कि नहीं मैं कोई इंस्पिरेशन नहीं हूँ and I thought how foolish I was to ask और फिर दोस कांगा ने पुछा कि did that thought help him क्या जब हम ये सोचते हैं कि आप हमारे लिए इंस्पिरेशन हूँ क्या ये थोट, क्या ये सोच आपको help करती है उन्होंने कहा कि नहीं मैं किसी के लिए इंस्पिरेशन हूँ यह thought, यह विचार मेरे help नहीं करता है When your body is claustrophobic claustrophobic room claustrophobic क्या होता है? बंद कमरे का जो डर होता है उसको हम बोलते हैं claustrophobic जब कोई बंद कमरे के अंदर होता है तो किसी वेक्ति को डर लगता है सभी को नहीं लगता है किसी किसी को लगता है तो उस आदमे को एक बीमारे है जिसका नाम है claustrophobic उन्होंने कहा कि जब आप बंद कमरे के अंदर होते हो और उसका आपको डर लगता है और साथ में उस बंद कमरे की दिवारे हैं वो धिरी धिरी हैं वो पास आ रही हैं तब आपको ज़्यादा अच्छा नहीं लगता कि लोग आप से इंस्पिरेशन लेते हैं अब फिर दोस कांगा ने पूछा कि आप जो अपंग लोग हैं उनको आप क्या एडवाइस देना चाहते हो ताकि उनकी जो लाइफ है उनका जो जीवन है वो बेटर बन सके जादा अच्छा बन सके तब स्टीफन होकिंग ने कहा कि जो लोग डिसेबल है उनको उस बात पे कॉंसेटरेट करना चाहिए कि वो किस चीज में अच्छे हैं वो क्या कर सकते हैं जो डिसेबल ओलम्पिक्स है वो टाइम का वेस्टेज है उनको नहीं करना चाहिए तब फिर दोस कांगा ने कहा कि मैं जानता हूं कि आपका क्या मतलब है क्योंकि उस साल को मुझे याद है जब मैं स्पैनिस गिटार को बजाता था और एक दिन मैंने ही उसको खुसी खुसी तोड़ दिया अधा घंटा बीट गया था फिर दोस कांगा ने कहा कि मैं सोचता हूं कि मैंने आज आपको काफी तंग कर लिया है अब मुझे चलना चाहिए मैंने मुश्कुराते हुई कहा थेंक यू फोर और उन्होंने कहा कि जो भी आपने मेरे लिए बात कि है उसके लिए धन्यवाद स्टे रुख जाओ आई वेटेड मरुका मैं तुमको गार्डन दिखा सकता हूं इक पार्क के जितना उनका गार्डन बड़ा था बट स्टिफन होकिंग कवर्ड एवरी इंच लेकिन स्टिफन ने सारा गार्डन उनको दिखाया रंबलिंग रंबलिंग का मतलब गड़ गड़ाना अलों इन हीज मोटराइजड वीलचेर अपनी मोटराइजड वीलचेर के उपर गड़ गड़ करते हुए चलते हुए वाइल आई दोज्ट टू कीप आउट अफ दवे और मैं बार बार हट रहा था उनकी रास्ते से और जो सूरी है उसके प्रकास के अंदर उसके गलेर के अंदर जो लेटर्स हैं जो सब्द हैं वो दिखाई नहीं दे रहे थे एन आवर लेटर एक घंटे बाद में वी वर रेड़ी टो लीव हम जाने के लिए तयार थे I didn't know what to do मुझे नहीं पता था कि मैं क्या करूँ I could not kiss him और cry नहीं तो मैं उनको kiss कर सकता था जो की western countries में होता है जब आप किसी को बाई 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 बोलते हो तो किस करते हो और cry नहीं वो रो सकते थे I touched his shoulder मैंने उनके कंधे को touch किया and wheeled out into the summer evening और धीरे धीरे बाहर आया I looked back मैंने पीछे मुड़ के देखा and I knew मैं जानता था he was waving वो हाथ हिला रहे हैं बाई बाई कर रहे हैं Though he wasn't यदर पीपो नहीं कर रहे थे लेकिन मैं जानता था कि वो मन ही मन के अंदर मुझे वेव कर रहे हैं Watching him an embodiment of my bravest self उनको देख करके जैसे कि वो मेरे ही किसी सबसे बहादुर अवतार है The one I was moving towards जिस तरफ मैं बढ़ रहा था वो में The one I had believed in for so many years ऐसा जिसके अंदर मैंने काफी सालों तक विश्वास किया है Alone, अकेला I knew that my journey was over for now मैं जानता था कि फिल हाल के लिए मेरी जो journey है वो खतम हो चुकी है और इस तरह से हमारा chapter खतम हो गया है बच्चों मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा इस chapter को फिर दोस कांगा ने लिखा है अपने किताब Heaven on We'll See Thank You